नमस्ते आज हम लोग बनाने जा रहे हैं प्राण मलाई करी उसके लिए हमें चाहिए 500 ग्राम प्राण उसको साफ करके हल्दी और नमक मिलाके रख दीजिए अब मसाले के लिए हमें चाहिए यह बहुत जरूरी है और 4 टेबल स्पून मस्तार ओल पहले हम एक पैन लेंगे उसको गरम कर लेंगे और उसमें 2 टेबल स्पून मस्तार ओल डाल देंगे जैसे ही गरम हो जाए तो हम उसमें प्राण डाल देंगे सारा और प्रॉन को ज़्यादा फ्राई नहीं करनी है थोड़ी देर के लिए बस एक बार इस साइड को फ्राई कर लाना है और एक बार उस साइड को फ्राई कर लेना है अब हो गया अब हमें प्यान को निकाल देंगे और एक कडाई चड़ा देंगे कड़ाई में 2 टेबल स्पून मॉस्टर ओयल डाल देंगे जैसे ही टेल गरम हो जाए उसमें जो चॉप्ट किया हुआ ओनियन है और डाल देंगे उसको थोड़ा फ्राई करेंगे उसका कलर जब चेंज हो जाएगा देखिएगा थोड़ा कलर चेंज होने के बाद हम उस पे जिंजर गालिक का पेस्ट डालेंगे और थोड़ा सा फ्राई करने के बाद जिंजर गालिक के पेस्ट को जब उसका स्मेल चली जाए तो उसमें हम डालेंगे काजु का पेस्ट उसके बाद हम लोग टोमाइटो डाल देंगे और टेस्ट के हिसाब से आप नौमक डाल दीजिए उसके बाद हम डालेंगे चिली पाउडर, हल्दी पाउडर, जीरा पाउडर और गरम मसाला पाउडर सारा डाल के थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे फिर हम थोड़ा पानी डाल देंगे मसाले को पकने के लिए थोड़ा पानी दे देंगे नहीं तो मसाला जल जाएगा तो इसलिए हम थोड़ा पानी दे के उसको फ्राई करेंगे और जब तेल उपपर आ जाए तब सारा जो फ्राइ किया हुआ प्रॉन है उसको इसमें मिला लीजिए मसाले में अभी मैंने थोड़ा क्रीम डाल दिया था लेकिन मैं शूट करना भूल गई थी तो क्रीम डाल के थोड़ा से इसे पका लिजिए और फिर थोड़ा पानी डाल दिजिए और धकन लगा लिजिए बस दो मिनिट के लिए आपको कवर करना है दो मिनिट के बाद ओ रेडी हो जाएगा अब रेडी हो गया है हमारा अभी सर्प कर लेंगे गरम गरम इसको रोटी के साथ, पराठे के साथ, चावल के साथ, नान के साथ, किसी के साथ भी खा सकते हैं सर्प करने के बार इसके उपर हम लोग कोरियंडर लीब और चौप्ड कोरियंडर लीब और मलाई डालके उसको गार्निस कर लेंगे अब रेडी हो गया हमारा प्राण मलाई करी अगर ये वीडियो मेरी आप लोग को पसंद आई है तो लाइक, शेर और सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ओप आप लोगों को पसंद आई हो की तेंक्यू, बाई बाई कर दोकी पोप लोगों कर दोगों को भी होगों को भी हो जब लोगों